Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. चलिए तो एक क्वेश्चन बेहतरीन सा आपके सामने है और आपसे इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि बताइए ये फंक्शन कहाँ कैसा होगा। <coughs> आपको इस फंक्शन का बिहेवियर पूछा गया है। ओके, तो ऑप्शंस दिए गए हैं कि इसमें इंटरवल क्या दिया गया है आर, मतलब ऑल रियल नंबर में इस फंक्शन का नेचर क्या होगा। ऑप्शंस दिए गए हैं increasing, दूसरा ऑप्शन है डिक्रीजिंग, तीसरा ऑप्शन है स्ट्रिक्टली increasing और चौथा ऑप्शन है स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग। मजेदार क्वेश्चन, आइए इसको सॉल्व करते हैं। देखिए आपके सामने ये फंक्शन जो है इसमें मॉड एक्स इन्वॉल्व है, तो इसको करने के दो तरीके हैं। या तो भाई आप मॉड एक्स की दो सिचुएशन के लिए सॉल्व कर लो इस क्वेश्चन को। आप जानते हैं कि मॉड एक्स इक्वल टू होता है plus x whenever x is greater than zero, okay, और मॉड एक्स इक्वल टू होता है minus x whenever x is less than zero.
हाँ।
तो या तो ये क्वेश्चन दो जगह पे सॉल्व हो जाएगा, दो अलग-अलग जगह पे आपका सॉल्व हो जाएगा। ओके, आप तो या तो इसको दोनों अलग-अलग जगह पे सॉल्व कर लीजिए। अब जब आप, अ, एक्स ग्रेटर देन जीरो लेंगे तो आपका फंक्शन क्या बन करके आएगा, x plus one upon x, और जब आप एक्स लेस देन जीरो लेंगे तो आपका फंक्शन क्या आएगा, x minus one upon x. और दोनों फंक्शन को अलग-अलग सॉल्व करके पता लगाइए कि कैसा है ये, increasing है या डिक्रीजिंग है। ठीक है, तो ये भी बहुत सरल है। अगर आप दोनों को अलग-अलग सॉल्व करके पता लगा लेंगे तो भी आपको पता चल जाएगा कि ये फंक्शन increasing है, डिक्रीजिंग है, स्ट्रिक्टली increasing है कि स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग है, और हो सकता हो कि आधा increasing हो और आधा डिक्रीजिंग हो, मतलब कोई एक, मतलब एक कोई हिस्सा increasing हो या एक कोई हिस्सा डिक्रीजिंग हो।
सर इसका तो अलग अलग आएगा ना
ओके, अब आपने कहा कि हाँ सर अलग-अलग आएगा, भाई बिल्कुल अलग-अलग आएगा, बट यदि मान लीजिए ये वाला हिस्सा increasing और ये वाला हिस्सा भी increasing है, इसका मतलब फंक्शन टोटली क्या होगा, increasing होगा। होगा कि नहीं होगा?
सर एक ही फंक्शन में increasing और डिक्रीजिंग भी तो होता है।
बिल्कुल होता है, बट इसके अंदर एक फंक्शन नहीं है, इसके अंदर दो फंक्शन इन्वॉल्व हैं। कितने फंक्शन इन्वॉल्व हैं?
तो
दो फंक्शन, ठीक है ना। ये एक ही फंक्शन वाली प्रॉब्लम ही नहीं है, ये दो फंक्शन वाली प्रॉब्लम है, ठीक है। तो आइए, एक तो तरीका ये कि इसको अलग-अलग कर लीजिए, और दूसरा तरीका है कि थोड़े से लॉजिक लगा लीजिए तो आपको समझ में आ जाएगा। देखिए जी, आप ये जानते हैं <clears throat> लॉजिक क्या है। आपके सामने प्रॉब्लम है, आपके सामने प्रॉब्लम है मॉड एक्स की, ये है।
हम्म,
जरा सोचिए कि मॉड एक्स का डिफरेंशिएशन क्या होता होगा। मॉड एक्स को अगर आप ओपन करते हो तो मॉड एक्स आता है प्लस एक्स, कब? जब एक्स ग्रेटर देन जीरो होता है, और माइनस एक्स कब आता है? जब एक्स लेस देन क्या होता है, जीरो होता है। तो अगर आप इसका डिफरेंशिएट कर दो d by d x of mod x का, तो एक साथ तो नहीं कर पाओगे, बट अलग-अलग मोमेंट पे कर पाओगे।
हाँ
ग्रेटर देन जीरो के लिए मॉड एक्स की वैल्यू होती है क्या, डिफरेंशिएशन वन, और ये क्या होता है, माइनस वन।
वन माइनस वन
ओके, तो ये हो गया, ये आपके पास वन हो गया और एक क्या हो गया आपके पास माइनस वन। इस अप्रोच से आप क्या लिख सकते हो? आप ये लिख सकते हो कि एक आ रही है वन और एक आ रही है क्या? माइनस वन।
minus one
इस अप्रोच से आप क्या लिख सकते हो कि d by d x of mod x जो आता है वो कितना आ सकता है? वो आ सकता है x by mod x, x by mod x.
mod
क्यों? ये इसका आंसर है, ये इसका क्या है?
answer
आंसर है। क्यों? देखिए जरा ध्यान से, जिस समय x ग्रेटर देन जीरो होगा उस समय मॉड x की वैल्यू कितनी होगी? वन। तो x अपॉन x कैंसिल हो जाएगा कि वन आ जाएगा, उस समय मॉड x की वैल्यू x होगी।
one
और जिस समय mod x less than zero होगा उस समय, जिस समय x लेस देन जीरो होगा उसकी वैल्यू कितनी आएगी? माइनस एक्स।
हाँ
तो माइनस एक्स एक्स कैंसिल हो जाएगा, कितना आ जाएगा?
माइनस वन
माइनस वन। मतलब अल्टीमेटली हम डिफरेंशिएशन को कुछ इस फॉर्म में लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं?
लिख सकते हैं।
लिख सकते हैं। तो बस इसी अप्रोच का आप इस्तेमाल करेंगे। मतलब d by d x of mod x क्या लिखा जा सकता है? x अपॉन मॉड एक्स। लिख सकता हूं कि नहीं लिख सकता हूं?
मॉड एक्स हाँ
क्योंकि x अपॉन मॉड एक्स की वैल्यू जब ग्रेटर देन जीरो होगा तो वन मिलेगी और लेस देन जीरो पे क्या मिलेगी?
Minus one
minus one. आइए तो सॉल्व करते हैं हम अपने डिफरेंशिएशन का। हमारे पास जो फंक्शन दिया गया है एफ एक्स इक्वल टू दिया गया है एक्स अपॉन वन प्लस कितना? मॉड एक्स <coughs> दिया है ना, x upon one plus mod x, और क्या है?
हाँ
एक्स बिलोंग्स टू आर. आइए डिफरेंशिएट करते हैं एफ डैश एक्स। तो एफ डैश एक्स क्या रूल चलता है? न्यूमरेटर डिनोमिनेटर का रूल चलाएंगे। तो denominator one plus mod x into differentiation of numerator. Numerator कौन है भैया? एक्स। एक्स का डिफरेंशिएशन कितना हो जाएगा? One minus numerator into differentiation of denominator. One का कितना हो जाएगा? जीरो। वन का कितना हो जाएगा? जीरो <coughs> इंटू ओके प्लस, बेटा प्लस आएगा ना, और प्लस और मॉड एक्स का मैंने अभी आपको बताया x upon mod x आएगा कि नहीं आएगा, और divided by one plus mod x का होल स्क्वायर।
हाँ हाँ mod x right plus mod x का whole square
चलिए f dash x equal to ये वन प्लस मॉड एक्स है, वन से मल्टीप्लाई होके वन प्लस मॉड एक्स ही बचेगा, ओके माइनस ये माइनस आएगा, और देखिए यहाँ पे ये एक्स है तो ये अपने पास कितना आ जाएगा, एक्स इंटू एक्स कितना हो जाएगा, एक्स का स्क्वायर, एक्स का स्क्वायर डिवाइडेड बाई कितना, mod x, divided by mod x.
whole square mod
बोलिए क्लियर है कि नहीं है? <clears throat> एक्स का square divided by mod x whole divided by one plus mod x का whole square, okay <coughs> one plus mod x का होल स्क्वायर।
whole square
अब आइए देखते हैं, यहां पे इसको सॉल्व कर दीजिए। यदि आप इसको यहां पर ओपन करते हैं तो अब इसके बाद ये कैसे ओपन होगा, वन प्लस मॉड एक्स बैठा है और माइनस जो है एक्स, एक्स स्क्वायर अपॉन ये मॉड एक्स है, मॉड एक्स बिल्कुल राइट पोजीशन पे है, ओके, तो देखिए इसको सॉल्व करता हूं मैं, इसका एलसीएम आएगा तो मॉड एक्स वन जा कितना हो जाएगा जी, mod x. Okay, mod x का वन से मल्टीप्लाई होगा, ये कितना हो गया अपने पास में मॉड एक्स, और mod x plus mod x कितना हो गया, यहाँ पे हो गया मॉड एक्स का स्क्वायर, हो गया कि नहीं हो गया?
हम्म हो गया।
ओके, और ये है माइनस का एक्स स्क्वायर है और नीचे चला जाएगा मॉड एक्स, चला जाएगा कि नहीं जाएगा?
हाँ।
तो यहाँ पर बन जाएगा वन प्लस मॉड एक्स का होल स्क्वायर और साथ में क्या है, मॉड एक्स है। बोलिए क्लियर कि नॉट क्लियर? अरे भाई ये मॉड एक्स नीचे आ गया है।
क्लियर क्लियर।
ओके, अब ध्यान से देखिए ये क्या है, एक्स स्क्वायर, मॉड एक्स का स्क्वायर है, और ये क्या है, एक्स स्क्वायर है। अब एक चीज़ आप फील कीजिए कि चाहे मॉड एक्स का स्क्वायर कर दो चाहे एक्स का स्क्वायर कर दो, एक्स स्क्वायर आने के बाद पॉजिटिव हो नेगेटिव हो कोई फर्क पड़ता नहीं है, मतलब ये दोनों निपट गए।
हाँ नहीं है।
और ये निपट गए तो अपने पास क्या बच गया, अपने पास बच गया mod x upon one plus mod x का होल स्क्वायर और साथ में ये नीचे, ये भी नीचे से क्या हो गया, कट गया, मतलब कुल मिला के आंसर आया one upon one plus mod x का होल स्क्वायर।
Mod x mod
ऊपर भी पॉजिटिव है और नीचे होल स्क्वायर है, होल स्क्वायर कभी निगेटिव हो नहीं सकता, मतलब एफ डैश एक्स ऑलवेज क्या होगा, पॉजिटिव।
whole square था। पॉजिटिव।
इस तरीके से ये जो फंक्शन है आपका f x equal to x plus one by mod x कैसा होगा, स्ट्रिक्टली increasing फंक्शन होगा, क्योंकि जीरो होने के भी कोई चांसेस नहीं है, क्योंकि जीरो होने के लिए न्यूमरेटर में एटलीस्ट एक एक्स बैठना चाहिए था, बट अपने पास जो एफ डैश एक्स आ रहा है वो कितना आ रहा है, वो आ रहा है one upon one plus mod x का स्क्वायर। जीरो होने का भी कोई चांस नहीं है, मतलब f dash x always greater than zero, always greater than zero.
zero.
Okay, तो यहाँ पर एक डायनेमिक प्रॉपर्टी यहाँ पर यूज हुई है, बहुत बढ़िया प्रॉपर्टी कि डी बाई डी एक्स जो मॉड एक्स होता है उसको हम x upon mod x के रूप में लिख सकते हैं।
वो x by mod x होता है।
ओके, क्लियर हो गया?
हाँ।
तो एक्स बाई मॉड एक्स के रूप में लिख सकते हैं ये, यस। तो इस तरीके की प्रॉपर्टी यूज करके ये क्वेश्चन जल्दी से हो गया, अदरवाइज आपको दोनों पार्ट इसके सॉल्व करने पड़ेंगे। ठीक है दोस्तों।